नमस्कार, स्वागत है आप सभी का UP ANM 2800 grade pay को लेकर के अच्छी खबर है, खुशखबरी है आप सभी के लिए। सिंगल बेंच का जो आदेश आया था कमलदीप निराला वाले रेट्स में, और उसके बाद आप देखेंगे सरकार की तरफ से, विभाग की तरफ से उसको चैलेंज कर दिया गया था। उसके बाद कई और याचिकाएं पड़ी थी उसी पुराने वाले कोर्ट ऑर्डर के बिहाफ पर कि उनको भी 2800 ग्रेड पे पर वेतन मिलना चाहिए, समान कार्य के लिए समान वेतन। और जो कुछ भी सरकार की तरफ से, विभाग की तरफ से रीजन बताया गया था कि आप क्यों नहीं दे सकते हैं 2800 ग्रेड पे पर वेतन, तो उसमें सिर्फ और सिर्फ एक पुराना शासनादेश बताया गया था और कोई भी रीजन नहीं था 2011 से पहले। और काफ़ी ज़्यादा संभावना तभी लग रही थी, और आप सभी जानते हैं कि लगातार आप लोग कोशिश कर रहे थे, कोर्ट के स्तर पर भी मजबूत पैरवी की गई। तो सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, और आप सभी बहनों को और आप सभी जितने भी इसमें भाई अभ्यर्थी हैं पहले के पुराने कार्यरत हैं, तो आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। बस अब ये मामला आगे न जाए, यानी कि हाई कोर्ट डिवीजन बेंच भी सुप्रीम कोर्ट, इस तरह से ये मामला आगे न जाए। और हम लोगों को सरकार से बहुत उम्मीद है, भरोसा है कि अब यहाँ पर 2800 ग्रेड पे को लेकर के गवर्नमेंट की तरफ से सभी के लिए आदेश कर दिया जाए। और जिस तरह से आप लोगों के ऊपर वर्कलोड है, कार्य का जो बर्डन है, जिस तरह से इतने सारे फीडिंग होते हैं, और पहले की तुलना में और अब की तुलना में काफ़ी ज़्यादा कार्य आप सभी के बढ़ चुके हैं, ये मैं बिल्कुल अच्छी तरह से समझता हूँ। और आप लोग लगातार ये चाह रहे थे कि हम लोगों का वेतन 2800 ग्रेड पे पर कर दिया जाए, और अगर सब कुछ ठीक रहा तो बहुत जल्दी आप सभी के लिए जितने भी लोग कार्यरत हैं यूपी में एएनएम में, चाहे पुराने के एम्प्लॉय हो या फिर न्यू भर्ती में बानवे बारह वाले में जितने भी आप सभी लोग चयनित हैं, तो कहीं ना कहीं इसका बेनिफिट आप सभी को मिलेगा। जब भी आदेश होगा तो सभी के लिए होगा, क्योंकि 2011 के बाद से जितने भी नियुक्ति हुए थे तो उन्हीं लोगों का ये मामला चल रहा था काफ़ी समय से। अभी देखिए कोर्ट ऑर्डर आया नहीं है, लेकिन केस स्टेटस अपडेट हो चुका है। अगर आप यहाँ पर देखेंगे 283 ये सरकार की विभाग की याचिका थी, और आप देखेंगे आज की डेट में सुनवाई हुई है 1 अगस्त 2024। इसके पहले 30 तारीख को डेट लगा था और आज के लिए फिर से बोला गया था कि लंच के बाद एडिशनल में मामले को सुनेंगे। और यहाँ पर देखेंगे केस डिस्पोज्ड हो चुका है, और यहाँ पर आप देखेंगे इसके नीचे वाली line dismissed on merits rejected, तो डिसमिस कर दिया गया है, मेरिट पर बहस हुई और उसमें कोई भी ऐसा आधार नहीं पाया गया कि आप 2800 ग्रेड पे पर वेतन क्यों नहीं दे सकते हैं। तो सरकार के विभाग की याचिका को, उनकी एप्लीकेशन को, उनकी मांग को अस्वीकार कर दिया गया है, खारिज कर दिया गया है सीधे सीधे। ये 30 जुलाई वाला कोर्ट ऑर्डर है। अगर आप देखेंगे इसमें तो 1 अगस्त के लिए बोला गया था कि इसको लिस्ट करिए वापस से।
और लंच के बाद मामले पर सुनवाई होनी थी। कोर्ट नंबर चार में मामले पर सुनवाई हुई और सब मिलाकर के आप सभी के लिए 2800 ग्रेड पे पर वेतन मिलने का रास्ता साफ हो चुका है। बशर्ते आगे अब कोई समस्या ना आए और हमारी भी ईश्वर से प्रार्थना है और आप सभी अपने अपने इष्ट देव से प्रार्थना करें कि अब कोई समस्या ना आए आप सभी के लिए और यहाँ पर सरकार मान जाए 2800 ग्रेड पे पर वेतन देने के लिए। और उनके पास ऐसा कोई आधार नहीं है, अगर वो आगे जाएंगे भी तो कुल मिलाकर के आप लोगों की ही जीत होनी है, क्योंकि आप लोग की जो मांग है 2800 ग्रेड पे पर वेतन को लेकर के, वो मांग बिल्कुल सही है। पहले कितना काम होता था, अब स्वास्थ्य विभाग में काम बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं। दस हज़ार, बारह हज़ार, पंद्रह हज़ार की आबादी पर एक एक आप लोगों को ड्यूटी दे दी जाती है। मैं सारी चीज़ें आप सभी की समझ समझता हूँ कि कितना आप लोग मेहनत करते हैं। एक ही चीज़ को जब सेशन वगैरह आपके होते हैं, एक ही चीज़ को आपको कितने जगह आपको उसको डाटा फीडिंग करनी पड़ती है, लगातार मॉनिटरिंग की जाती है आप सभी की, मीटिंग वगैरह होती रहती है, मॉनिटरिंग की जाती है। और सरकार की जो भी योजनाएं होती हैं ग्राउंड लेवल पर आप सभी के द्वारा ही एग्जीक्यूट की जा रही हैं। पहले भी आप सभी को 2800 ग्रेड पे पर वेतन मिलता ही था जो पहले के कार्यरत हैं एम्प्लॉई। तो हमें यहाँ पर पूरा भरोसा है, पूरी उम्मीद है कि अब यहाँ पर कोई अड़चन नहीं आने वाली है। और बस ये समझ लीजिए कि जितना भी समय लगे शासन स्तर से इस प्रक्रिया को या इस ग्रेड बढ़े हुए ग्रेड पे को लागू करने के लिए, क्योंकि जो पुराने एम्प्लॉय होंगे कहीं ना कहीं वो लोग अपने ज्वाइनिंग डेट से 2800 ग्रेड पे की उन्होंने उनकी मांग थी, तो उनको फिर पूरा एरियर्स जोड़ करके देना होगा। इसी तरीके से जो भी नवचयनित हैं आप लोग, अगर आप लोग सबके लिए लागू होगा तो उस स्थिति में आपकी जब से ज्वाइनिंग की डेट होगी तो उस स्थिति से ही माना जाएगा कि उस स्थिति से ही आपको 2800 ग्रेड पे पर जो भी अतिरिक्त वेतन आपके बनेंगे तो उसको एरियर्स के रूप में आपको भुगतान करने होंगे सरकार को। तो अब इसमें देखना होगा कि कोई, कोई भी ऐसी तकनीकी या विधिक समस्याएं ना आए और सरकार की तरफ से किस प्रकार से इस आदेश का अनुपालन किया जाता है, कब से कैसे चीज़ें होती हैं, तो थोड़ा सा आप सभी समय दीजिएगा। जैसे भी जो भी आगे की जानकारी मिलेगी आप सभी को उसकी अपडेट देते रहेंगे। और आज की हुई सुनवाई का कोर्ट ऑर्डर जैसे ही साइट पर अपलोड होगा तो उसकी भी जानकारी आप सभी को मिल जाएगी। तो एक बार फिर से आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं और जिन लोगों ने भी कोशिश की आपकी इस मुहिम में, आप सभी का भी बहुत बहुत धन्यवाद। और यही नहीं, आने वाली जो भी भर्ती है, परमानेंट भर्ती है यूपी ट्रिपल एस सी से ए एन एम की, तो एक बार ये आदेश लागू हो जाने के बाद यानी 2800 ग्रेड पे हो जाने के बाद फिर से नई भर्ती में भी आप देखेंगे तो 2800 ग्रेड पे पर ही भर्ती प्रक्रिया की जाएगी, यानी कि फ़ायदा सभी को मिलेगा। वीडियो को आप सभी लाइक और शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी तक जानकारी पहुंचे, और उम्मीद करते हैं कि आप सभी तक जानकारी पहुंच भी गई होगी। बाकी आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट करके पूछ लीजिएगा, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। धन्यवाद।